खुश आमदीद प्यारे बच्चों। बच्चों, आज हम नया सबक पढ़ने जा रहे हैं, जिसका उन्वान है हवाई जहाज़। तो बच्चों, आप देख रहे हो ये किसकी तस्वीर है? ये एक हवाई जहाज़ की तस्वीर है। आप सबने इसमें सफ़र किया होगा। हवाई जहाज़ से हमें क्या फ़ायदे मिलते हैं? घंटों का सफ़र जो है वो कुछ मिनटों में ही तय हो जाता है, यानी पूरा हो जाता है। इसमें हम अपने सफ़र को जल्दी से मुकम्मल कर सकते हैं। सबसे पहले हम सबक हवाई जहाज़ के कुछ मुश्किल अल्फाज पढ़ेंगे। मुश्किल अल्फाज: दास्तान, कारामद, गुब्बारा, गैसोलीन, कुलपुर्जा। चलिए बेटा, अब हम इस सबक की शुरुआत करते हैं। हवाई जहाज़। तो बच्चों, आप सबने हवाई जहाज़ को देखा है, अब हम इसको पढ़ेंगे। बच्चों, क्या आपने हवाई जहाज़ देखा है? ये हवा में परिंदों की तरह उड़ता है। इसकी रफ्तार बहुत तेज़ होती है और इसके ज़रिए लंबे लंबे सफ़र जल्दी और आसानी से तय हो जाते हैं। जंगल हो या पहाड़, ये हवाई जहाज़ के रास्ते की रुकावट नहीं बन सकते। इसे न सड़क चाहिए न पुल, ये हवा में उड़ता है। हवा में उड़ने के लिए इसे गैसोलीन ज़रूरी कुव्वत फराहम करता है। हवाई जहाज़ बड़े काम की चीज़ है। इंसान इससे तरह तरह के काम लेता है। जंग हो या अमन, हवाई जहाज़ हर वक्त काम आता है। तो बच्चों, इस सबक से हमें क्या समझ में आया? इसमें हमने ये देखा कि हवाई जहाज़ जो है वो कितना भी लंबा सफ़र हो जल्दी से पूरा करता है। जंगल पहाड़ हो, हवाई जहाज़ के लिए कोई भी रुकावट नहीं बन सकते हैं। हवाई जहाज़ को ना तो किसी सड़क की ज़रूरत होती है और ना किसी पुल की। ये सिर्फ हवा में परिंदों की तरह उड़ता है और इसको उड़ने में गैसोलीन एक किस्म की पेट्रोल है जो हवाई जहाज़ को उड़ने में मदद देती है। हवाई जहाज़ हमें जंग हो या अमन उस वक्त भी काम आता है।
हवाई जहाज़ कैसे बना? अब हम क्या जानेंगे कि हवाई जहाज़ जो है, ये कैसे बना और इसको किसने बनाया? इसे किसने ईजाद किया? ये एक दिलचस्प दास्तान है। हवा में उड़ने की कोशिश सबसे पहले फ्रांस के रहने वाले दो भाइयों ने की। उन्होंने एक गुब्बारा बनाया, उसमें गर्म हवा भर दी और उसे हवा में उड़ने, उड़ाने की कोशिश की। काफ़ी कोशिशों के बाद गुब्बारा आसमान की तरफ़ लिपकने लगा। लो, लोग ये देखकर बहुत खुश हुए। तो बच्चों, हवाई जहाज़ जो है, ये किसने बनाया? फ्रांस के रहने वाले दो भाइयों ने हवाई जहाज़ को बनाया। उन्होंने क्या किया? उन्होंने एक गुब्बारा, जिसे अंग्रेज़ी में बैलून कहते हैं, वो लिया, उसमें गर्म हवा भर दी और उसे उड़ाने की, किसे? उस गुब्बारे को उड़ाने की हवा में कोशिश की। उनकी बहुत कोशिश के बाद वो गुब्बारा आसमान की तरफ़ उड़ने लगा और लोग ये देखकर बहुत खुश हुए। तो बच्चों, ये जो आप ये तस्वीर देख रहे हैं, ये सबसे पहले जो हवाई जहाज़ होता था वो ऐसा ही बना था। तो बच्चों, आज हमने इस सबक को यहाँ तक पढ़ा। अगली क्लास में हम इस सबक को मुकम्मल करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप सब बच्चों को ये सबक अच्छे से समझ में आया होगा। अल्लाह हाफिज़ बच्चों।